दोस्तों, इस समय HAL और new space research and technology साथ में मिलकर कैट्स यानी कि कॉम्बैक्ट एयर ट्रिमिंग सिस्टम पर काम कर रहे हैं। कैट्स प्रोग्राम में पाँच हथियार होने वाले हैं, जैसे Cats warrior drone, Cats infinity drone, Cats alpha drone, Cats hunter cruise missile और इन चारों हथियारों को ऑपरेट करने वाला tejas मैक्स होगा। इस समय कैट्स प्रोग्राम ही HAL का वो प्रोग्राम है जो बिल्कुल समय पर चल रहा है, नहीं तो HAL के लगभग सभी प्रोग्राम ही एक से दो साल लेट चल रहे हैं। अभी तक हम कैट्स प्रोग्राम के लगभग सभी हथियारों को बनाकर तैयार कर चुके हैं। इस समय हम अपने इन्फिनिटी ड्रोन को बनाकर तैयार कर चुके हैं, जिसकी टेस्टिंग की जा रही है। वहीं पर हम कैट्स अल्फा ड्रोन को भी बनाकर तैयार कर चुके हैं और अब से कुछ ही समय पहले यह भी खबर निकलकर सामने आई थी कि हमने अपनी कैट्स हंटर क्रूज मिसाइल के फैब्रिकेशन पर भी काम शुरू कर दिया है, जिससे यह बात तो साफ है कि अभी तक कैट्स हंटर क्रूज मिसाइल को भी लगभग बनाकर तैयार ही कर लिया गया होगा। लेकिन अभी तक भी कैट्स वॉरियर ड्रोन को लेकर कोई बड़ा अपडेट नहीं आ रहा था, लेकिन आज अपडेट आ चुका है। दरअसल HAL की तरफ से एक एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट को जारी किया गया है, जिसमें HAL ये चाहता है कि हमारे कैट्स वॉरियर ड्रोन के लिए कोई कंपनी एयर इनटेक डक्ट का मास लेवल पर प्रोडक्शन कर सके। यहाँ पर एयर इनटेक डक्ट का मतलब यह होता है कि जहां से हमारे कैट्स वॉरियर ड्रोन के अंदर हवा जाएगी उसी को ही एयर इनटेक बोला जाता है। इस समय HAL ने कैट्स वॉरियर ड्रोन के एयर इनटेक को बनाकर तैयार कर लिया है और अब HAL की तरफ से ऐसे पार्टनर की तलाश की जा रही है जो इस एयर इनटेक का मास लेवल पर प्रोडक्शन कर सके। HAL की तरफ से जो ये कैट्स वॉरियर ड्रोन बनाया जाएगा, इसको HAL की तरफ से कंपोजिट मटेरियल की मदद से बनाया जाएगा, जिसका फायदा हमको ये होगा कि हमारे कैट्स वॉरियर ड्रोन का आरसीएस यानी कि रेडार क्रॉस सेक्शन काफी हद तक कम हो जाएगा, जिस कारण दुश्मन देश के डिफेंस सिस्टम आसानी से हमारे कैट्स वॉरियर ड्रोन का पता नहीं लगा पाएंगे। और ऐसा नहीं है कि HAL की तरफ से केवल कैट्स वॉरियर ड्रोन के एयर इनटेक को ही दूसरी कंपनियों से बनवाया जाएगा। कैट्स वॉरियर ड्रोन में कई ऐसे कंपोनेंट लगेंगे जिनको HAL खुद बनाएगा, लेकिन प्रोडक्शन दूसरी कंपनियों से कराएगा। ऐसा HAL की तरफ से इसलिए किया जा रहा है क्योंकि इस समय HAL के पास बहुत से प्रोजेक्ट हैं। कैट्स प्रोग्राम को लेकर उम्मीद इस बात की की जा रही है कि अगले साल यानी कि 2025 के अंत तक HAL की तरफ से कैट्स प्रोग्राम को बनाकर तैयार कर लिया जाएगा और 2026 से कैट्स प्रोग्राम के सभी हथियारों की टेस्टिंग दबाकर शुरू हो जाएगी। और अब आप ही कमेंट कर कर बता सकते हैं कि हमारी वायुसेना के पास कितनी संख्या में कैट्स प्रोग्राम के ये हथियार होने चाहिए। इस बात का आंसर आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। Thanks for watching this video. Have a.